कार्रवाई की ज़रूरत।
हाँ, निश्चित रूप से हमने तो बार बार कहा है कि जो दुर्दांत अपराधी है, जो जेलों से भी जहाँ लोग एक्सटॉर्शन करता है, वैसे लोगों को बाहर भेजो। और जो इस प्रकार से दिन दहाड़े हत्या करते हैं रांची जैसे शहर में, और उसमें भी मैंने देख रहा हूँ कि इन दिनों खास करके ट्राइबल जो युवक होते हैं, जो भी होनहार युवक होते हैं, आगे जो बढ़ते हुए जिसको दिखाई पड़ते हैं, चाहे वो सरकारी नौकरी में हो या कोई थोड़ा बहुत बिजनेस में हो, उनको भी देखते हैं रास्ते से लोग तुरंत हटा दे रहे हैं। तो ये बड़ा गंभीर विषय है। तो अगर जो होनहार लड़के हो, ट्राइबल लड़के हो, बिजनेस करता हो या किसी पोस्ट पर नौकरी करता हो, और ऐसे लोगों को अगर इस प्रकार से हत्या हो, तो मैं समझता हूँ कि ये कहीं ना कहीं ऐसी हमला है जो कि ट्राइबल फिर आगे नहीं बढ़े, वो पीछे ही रहे। तो इसलिए हमने कहा कि ये अपराधियों को पकड़ करके और फर्स्ट ट्रैक कोर्ट लगा करके उनको सजा देनी चाहिए। होता है वो भी वहीं रहता है। और उसके बाद और उसके बाद subhash munda के कार्यालय में जाकर के उनको मारना, ये अपराधियों का दुस्साहस है। तो मैं इतना ही कहूँगा कि इस वक्त राज्य की लॉ एंड ऑर्डर तो कितनी बिगड़ी हुई है उस पर नहीं कहूँगा कि रांची में कितनी रोज हत्याएं हो रही, लेकिन ये रुकनी चाहिए। और रुकेगी कैसे? बिना विलंब किए। अगर उसके आसपास में सी सी टी वी हो तो उसको भी खंगाल ले। और मैं ये कहूँगा कि कम से कम पंद्रह बीस दिनों में अगर कोई बातें इनके साथ हुई होगी तो उनकी मोबाइल से भी डिटेल्स वो वर्कआउट कर सकते हैं लोग, क्योंकि उसमें भी बहुत बड़ी रहस्य मिल जाएगी। और अभी तो हमको लगता है कि जो बातें होती है वो भी सब कुछ हो, ताज़ा ताज़ा मामला है, वो निकल जाएगा और फिर अपराधी के यहाँ तक पुलिस पहुँच जाएगी और तुरंत पुलिस पकड़ सकती है। तीसरा जो मैंने कहा कि इस प्रकार की हत्या पेशेवर गुंडे ही कर सकते हैं, जो इतना हिम्मत करे और अंदर घुस करके गोली चलाना, ये कोई साधारण कोई अपराधी या तुरंत किसी से झगड़ा हुआ और वो कर देगा, ये शायद ये संभव नहीं हो सकता है। तो इसलिए हमने कहा कि इन सारे पहलुओं पर सरकार को या पुलिस प्रशासन को तुरंत एक्शन में आना चाहिए और बिना विलंब किए, यानी इसको अगर हम कहें तो अड़तालीस घंटा पचास घंटा में इसको अपराधियों को पकड़ लेनी चाहिए। और हमें लगता है कि इस मेथड से जाएगी पुलिस तो निश्चित रूप से पकड़ लेगी, कोई बहुत दिक्कतें नहीं आएगी।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।